Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. तो मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं सभी स्टूडेंट्स को। सभी आज सेलिब्रेट करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, और जो भी कार्यक्रम होते हैं आप लोग जो भी मनाते हैं तो वह बहुत अच्छे तरीके से परिवार के साथ मनाएंगे। तो आज का वीडियो जो है वह सेकंड ग्रेड के बच्चों के लिए और REET के बच्चों के लिए, दोनों के लिए ही लेकर आई हूँ। अब देखिए, सेकंड ग्रेड के बच्चों ने मुझे जो है ये बोला है कि मैम हमें सबसे पहले जो है डेमो वीडियो दिखा दीजिए जिससे कि हम कोर्स ले सकें। तो बिल्कुल ये आपका हक है और आपको चीज़ें पता होनी चाहिए कि हम जो भी चीज़ ले रहे हैं तो उस चीज़ में हमें क्या-क्या मिल रहा है, किस तरीके से पढ़ाया जा रहा है, क्या हमें समझ में आएगा या नहीं आएगा। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। देखिए, बिल्कुल सिंपल सी बात है कि आप बड़ी-बड़ी कोचिंग में वहाँ पर आप लोग इतने देख कर अट्रैक्टिव होते हैं, उन्हें अमाउंट भी बहुत ज़्यादा होता है, फिर भी बच्चे जो हैं अच्छे से खरीदते हैं, कोर्स को खरीदते हैं और वो ये सोचते हैं कि जितनी बड़ी कोचिंग होगी वहाँ पर जितना ज़्यादा कोर्स अवेलेबल होगा, कोर्स में हमें जितना ज़्यादा मैटर मिलेगा वो हमारे लिए सही रहेगा। तो देखिए, कहीं से भी कोर्स खरीदिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हमारा कोर्स आप लें, लेकिन सबसे सटीक बात यह है कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सबसे पहले तो सिलेबस के अकॉर्डिंग उतना ही आप लोगों को मैटर मिलना चाहिए जो कि आपके काम आ सके। फालतू का मैटर जो कि आपके काम नहीं आ सके और कोर्स में आपको दे दिया जाए और बच्चे आकर्षित हो जाते हैं कि हमें तो इतना सारा कोर्स मिलने वाला है तो हम यही खरीदेंगे, लेकिन वो बच्चे लास्ट तक जो है वो पूरा कोर्स पढ़ ही नहीं पाते हैं और एंड टाइम में क्या करते हैं कि गाइड खरीदना स्टार्ट कर देते हैं ताकि हमारा कोर्स पूरा हो जाए, तो वहां बच्चों का डबल लॉस होता है। तो यहाँ पर लर्न विद दितिमन में सबसे पहले मैं आपको यही चीज बताती हूँ कि कहीं का भी कोर्स आप खरीदें, सबसे पहले तो ये देखें कि कोर्स जो है वो बिल्कुल एग्जाम के अकॉर्डिंग है या नहीं है। हमें केवल वही पढ़ना है जो हमारे सिलेबस में दिया हुआ है। सिलेबस के बाहर पढ़ना जो है वो बेकार है और बच्चों के पास टाइम भी नहीं बच पाता है कि वो लोग लास्ट टाइम में क्वेश्चन आंसर जो लास्ट ईयर के होते हैं उनको भी सॉल्व कर सकें, क्योंकि वो उन्हीं में रह जाते हैं। तो यहाँ पर सेकंड ग्रेड का जो कोर्स है जीके का फर्स्ट पेपर का, तो वो मैंने आप लोगों का स्टार्ट करवा दिया था और राजस्थान की जो हिस्ट्री है वो लगभग पूरी होने वाली है, दो तीन टॉपिक ही बच रहे हैं। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको ये भी बता दिया था कि अभी से ही कोर्स स्टार्ट कर दें, अभी से ही कोर्स जो है परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं, कहीं और से भी करना चाहें वहां से भी करें, लेकिन जल्द ही कर दें, क्योंकि कम टाइम में ज़्यादा पढ़ना ये गलत होता है और फिर माइंड जो है वो इतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है।
तो यहाँ पर सेकेंड ग्रेड का जो फर्स्ट पेपर का जीके का कोर्स है, कंप्लीट कोर्स, ठीक है, तो उसके साथ में REET का जो एसएसटी का कोर्स है, rpsc की पूरी बुक के क्वेश्चन आंसर पीडीएफ फॉर्मेट में, वो आप लोगों को बिल्कुल फ्री मिलेंगे, ठीक है। तो आज मैंने आप लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से सोच समझ के ये चीज जो है वो लेकर आई हूँ ताकि बच्चों का फायदा हो सके, ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके। यही मैं हमेशा सोचती हूँ कि सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाला हर बच्चा REET का पेपर देगा, ये मुझे पता है और आप सभी देने वाले हो। लेकिन सेकंड ग्रेड के साथ में REET की तैयारी जो है वो कैसे करें, ये भी कंफ्यूजन था बच्चों का, तो वो चीज भी आसान हो जाएगी क्योंकि सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाला बच्चा जो है उसके पास इतना टाइम नहीं बचता है कि REET के लिए वो इतना ज्यादा टाइम जो है वो आठ आठ दस घंटे जो है वो निकाल सके, ठीक है। तो यहाँ पर REET का जो एसएसटी का कोर्स है आपका साठ मार्क्स का जो आपका आने वाला है एग्जाम में, तो आपको rpsc की बुकें तो पढ़नी ही पड़ेंगी, इसे आप इग्नोर कर ही नहीं सकते हो, ठीक है। वहीं सेकंड ग्रेड में राजस्थान का जीके जो है वह भी आपका कवर इसी से होता है। बुकें तो आपको पढ़नी ही पड़ेंगी, चाहे फर्स्ट ग्रेड का पढ़ो, सेकंड ग्रेड का पढ़ो, चाहे आप REET का पढ़ो। सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ते हो तो सेकंड ग्रेड का आपको पढ़ना होगा और उसके बाद जो है REET का यदि पढ़ते हो तो सिक्स से टेंथ तक का पढ़ना होगा। तो यहाँ पर बुकों को पढ़ना बच्चों को टाइम नहीं मिल पाता है, जो सेकंड ग्रेड की तैयारी करेंगे उन बच्चों की मैं बात कर रही हूँ। तो एसएसटी के कोर्स में आपको पीडीएफ जो है वह मिलेगी क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में, जिससे कि आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। और मानिए कि डेढ़ या दो महीने में ही आप लोग REET का एसएसटी का कोर्स पूरा भी कर लोगे। इस तरीके से क्वेश्चन आंसर जो है वो बनाए गए हैं और इतने महत्वपूर्ण हैं कि एक चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी आपको उपलब्ध होंगे। तो यहाँ जिन बच्चों ने पहले कोर्स लिया था तो वो ये चीज बहुत अच्छे से जानते भी हैं। और सेकंड ग्रेड का जो फर्स्ट पेपर है इसमें आपको वीडियोस मिल रहे हैं जो कि मेरे खुद के हैंड रिटन नोट्स के द्वारा आप लोगों को पढ़ाया गया है, ठीक है। नोट्स और उसके साथ में पीडीएफ जो है वह भी आपको मिलेगी। जितनी बार वीडियोस देखना चाहें देख सकते हैं, जितनी बार जो है उनको पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। पीडीएफ जो है उसे आप प्रिंट आउट भी करवा सकते हैं। तो इतना सारा जो चीजें हैं वो मैं आपको उपलब्ध करवा रही हूँ जो अदर कोचिंग नहीं करवाएगा आपको। वहां पर आपको पीडीएफ जो है वो इस तरीके से उपलब्ध नहीं होगी कि आप उसको प्रिंट आउट निकाल सको, क्योंकि एंड टाइम में बच्चों को ये प्रॉब्लम आती है कि बार-बार मोबाइल में या कंप्यूटर पर देखकर आप लोग जो है वो रिवीजन नहीं कर सकते हो। हाथ में आप लोगों के पीडीएफ जो है वो होनी चाहिए।
पीडीएफ जो फाइल है वो होनी चाहिए। तो आप लोग प्रिंट आउट जो है यहाँ पर निकाल सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। और देखिए इसी वीडियो में एक डेमो वीडियो जो है क्लास का वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर उपलब्ध करवा दूंगी। आप लोग अच्छे से देख लीजिए कि किस तरीके से मैंने पढ़ाया है, ठीक है। और यदि आपको समझ में आता है, अच्छा लगता है, तो ही उसके बाद आप कोर्स खरीदिएगा, ठीक है। और इसके साथ ही पीडीएफ जो है वह भी दिखाऊंगी rpsc की, क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट की, ताकि सभी चीजें जो है वो आपको पहले पता लग सकें, उसके बाद आप खरीदें। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ सबसे पहले rpsc की क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ, और उसके बाद मैं डेमो वीडियो जो है वह भी इसके साथ ही डाल दूंगी। तो ये देखिए, ये है पीडीएफ आप लोगों की क्लास सिक्स की। तो इस तरीके से इस फॉर्मेट में आपको मिलेगी, ठीक है। पूरा चैप्टर कवर करता है ये क्वेश्चन आंसर। आप लोगों को बिल्कुल भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बुक में टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। बिल्कुल चैप्टर वाइज है और बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पर क्वेश्चन आंसर जो है वो यहाँ पीडीएफ फॉर्मेट में करवा दिए हैं। बहुत आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए इनको प्रिंट निकलवाना, ठीक है। तो अब देखिए कि किस तरीके से आप लोग जो है इसे ले सकते हो, इस कोर्स को ले सकते हो। तो ये चीज जो है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए सेकंड ग्रेड टीचर का कोर्स कैसे प्राप्त करें। तो ये कोर्स जो है वो आपको केवल पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा। आप अगर मार्केट से बुक भी लेकर आएंगे तब भी आपको इससे ज्यादा की वो बुक पढ़ने वाली है। ये चीज आप ध्यान में रखिए, क्योंकि मेरे पास सभी बुक्स जो है वो अवेलेबल हैं, चाहे वो सेकंड ग्रेड की हो, REET की हो, ठीक है, और सभी ऑथेंटिक बुक मेरे पास हैं। तो इस चीज को मैंने कैलकुलेट करके ही आप लोगों को बता रही हूँ, यहाँ पर आप लोगों का बिल्कुल लॉस नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, कैसे ये कोर्स ले सकते हो। तो REET का जो एसएसटी का कोर्स है वह भी आपको इसी तरीके से यहीं पर ही मिल जाएगा। तो अपने मोबाइल से व्हाट्सअप नंबर, ये नंबर जो है आपके लिए कंप्यूटर वाले सर का ये नंबर है, तो इस पर आपको हेलो का मैसेज करना है, टाइप करना है, हेलो लिखकर भेजना है, ठीक है। उसके बाद सर को पता लग जाएगा कि आपने मैसेज कर दिया है, तो आपको तुरंत जो है पेमेंट के लिए आपको क्यूआर कोड भेज दिया जाएगा, जिसमें पेमेंट कर रिसिप्ट, रिसिप्ट जो है वो व्हाट्सएप पर भेज दें एवं साथ ही ईमेल जिससे आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं वह भी उपलब्ध करा दें। तो ये आपकी सुविधा के लिए है और पेमेंट कंफर्म होने के 24 घंटे के अंदर आपकी ईमेल से आपको कनेक्ट कर दिया जाएगा और आपको जो भी मैटर है, जो भी अवेलेबल हो रहा है सभी बच्चों को, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और साथ में ही मिल जाएगा। अभी क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में rpsc की जो बुक है हिस्ट्री की और ज्योग्राफी की, वह कंप्लीट हो चुकी है, वो आपको तुरंत मिल जाएगी। और एक हफ्ते के अंदर आपको पॉलिटी और इकोनॉमिक्स जो है वह भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर बिल्कुल भी आपको एक्स्ट्रा जो है वह नहीं दिया जाएगा जो कि आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है। तो क्या करेंगे आप, इस व्हाट्सएप नंबर पर हेलो का मैसेज करेंगे, सर आपको ये क्यूआर कोड भेज देंगे और इस पर आपको पेमेंट करके जो रिसिप्ट होती है वह भी आपको वापस इस व्हाट्सएप नंबर पर भेजनी है ताकि ये पता लग सके कि आपने पेमेंट कर दिया है, ठीक है। और 24 घंटे के अंदर जो है वो आपको सभी मैटर जो है वो मिल जाएगा। तो देखिए, मेरे द्वारा जो हैंड रिटन नोट्स के द्वारा आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है वो इतने अच्छी ऑथेंटिक बुक से बनाए गए हैं, ठीक है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सभी बुक्स और इसके अलावा जो है आपके ग्रेजुएशन तक की बुक्स जो है उनसे नोट्स जो है वो तैयार किए गए हैं। तो आपके सिलेबस में भी दिया हुआ है कि आप लोगों को ग्रेजुएशन तक की बुक जो है वो पढ़नी है सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए। तो चलिए अब मैं आप लोगों के लिए एक डेमो जो वीडियो है वह डाल देती हूँ, जिससे कि आपको यदि अच्छे से समझ में आता है तो आप कोर्स ले सकते हो, ठीक है।
Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हमारा टॉपिक है बीकानेर के राय सिंह। तो जैसे हमने आमेर के मानसिंह के बारे में पढ़ा था कि किस तरीके से मानसिंह ने अकबर और जहांगीर की सेवा में रहे थे और मुगल सेवा में ये जब छोटे उम्र के थे मानसिंह 12 वर्ष के, तभी मुगल सेवा में चले गए थे। और कारण क्या था, इनके पिता जो हैं इन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी और उसके बाद इन, वो अपने पोते और बेटे के साथ जो है मुगल सेवा में चले गए थे, ठीक है। और जीवन पर्यंत जो है मानसिंह जो थे आमेर के, वह अकबर की और जहांगीर की सेवा में रहे। उसी तरीके से बीकानेर के राय सिंह के बारे में हम पढ़ेंगे। इन्होंने भी अकबर और जहांगीर के शासनकाल में मुगल सेवा में रहे और अधिकतर समय जो है इन्होंने जहांगीर के शासनकाल में बिताया। जहांगीर से इनके संबंध बहुत अच्छे रहे थे। मानसिंह के जिस तरीके से अकबर ने उन्हें बहुत अभियानों पर भेजा था, उन पर बहुत विश्वास था, उसी तरीके से जो बीकानेर के राय सिंह थे इन पर सर्वाधिक विश्वास था जहांगीर का, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा आमेर के मानसिंह और बीकानेर के राय सिंह, जो कि मुगल सेवा में इन्होंने अपना समय बिताया था। और इनका कारण क्या था मुगल सेवा में जाने का, कि इनके पिता जो कल्याणमल राठौड़ थे तो वे 1570 में जब अकबर का नागौर दरबार लगता है तो वहां पर जाकर अकबर की अधीनता स्वीकारते हैं और साथ में अपने दो बेटे राय सिंह और पृथ्वीराज इनको भी साथ में ले जाते हैं और तभी इनकी मुलाकात अकबर से होती है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब देखिए बीकानेर जो है वह किसमें आता है? जो जांगल प्रदेश है उसमें आता है बीकानेर, जो कि मारवाड़ के उत्तर में स्थित है। ठीक है, और मारवाड़ के देखिए शासक थे राव जोधा, उनका बेटा था राव बीका। तो बीकानेर राज्य जो है उसी ने बसाया। बीकानेर राज्य के संस्थापक जो है राव बीका को माना जाता है। राव बीका के बाद देखिए जो शासक आते हैं राव लूणकरण, राव जैतसी और उसके बाद आते हैं राव कल्याणमल। तो यहाँ से ही स्टोरी स्टार्ट होती है। राय सिंह के पिता का नाम था कल्याणमल राठौर। इनका शासनकाल 1541 से 1574 ईस्वी का माना जाता है और ये बीकानेर के पहले शासक रहे जिन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकारी थी। जिस तरीके से आमेर में राजा भारमल थे, उन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकारी थी, उसी तरीके से बीकानेर में सबसे पहले शासक रहे कल्याणमल राठौर, राय सिंह के पापा। ठीक है, तो इन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकारी थी। 1527 में खानवा के युद्ध में इन्होंने राणा सांगा का साथ दिया था और 1544 में गिरी और सुमेल का युद्ध जो होता है 5 जनवरी 1544 को, तो उसमें इन्होंने शेरशाह सूरी का साथ दिया था। देखिए 5 जनवरी 1544 को गिरी और सुमेल का युद्ध होता है, तो ये युद्ध जो है बहुत अहम है, याद रखिएगा। ये युद्ध जो है दिल्ली के शेरशाह सूरी और मारवाड़ के जो मालदेव हैं उनके साथ होता है। ठीक है, तो यहाँ शेरशाह सूरी का साथ जो है वह देते हैं कल्याणमल राठौर, जो कि राव जैतसी के बेटे थे। और वहां दूसरी तरफ जो है मारवाड़ के जो मालदेव थे उनके दो सेनापति थे, जैता और कूपा। तो क्या होता है, थोड़ी सी घटना है, आप सुन लीजिए कि शेरशाह सूरी जो है वो क्या करते हैं, चालाकी से जो जैता कूपा जो कि मारवाड़ के मालदेव के सेनापति थे, तो वह बिल्कुल भी गद्दारी नहीं करते थे मालदेव के साथ, उनके हमेशा साथ रहते थे। तो अब शेरशाह सूरी को लगता है कि यह युद्ध वह नहीं जीत सकता है, तो उसने क्या किया था कि मालदेव के सेनापति जैता और कूपा के जो टेंट थे उनमें रुपए रखवा दिए थे। ठीक है, और मालदेव को पत्र भिजवा दिया था कि देखिए ये जो रुपए हैं ये इसने हमसे लिए हैं, यानी आपसे इन्होंने गद्दारी की है। तो मालदेव जो है उनको गलतफहमी हो जाती है, तो वो क्या करते हैं, इस युद्ध को छोड़कर जो है वो वापस मारवाड़ चले जाते हैं। जैता और कूपा को तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं था, तो जैता और कूपा जो है वह वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं और इस युद्ध में शेरशाह सूरी विजयी हो जाता है। ठीक है, तो अब देखिए 1570 में क्या होता है, अकबर की तरफ से क्या लगाया जाता है, नागौर दरबार। क्यों लगाता है? ताकि जितने भी राजपूत शासक हैं वो आएं और मुगलों की अधीनता स्वीकार करें। तो जो कमजोर शासक थे, जो सोचते थे कि हाँ हमारी सत्ता तभी मजबूत हो सकती है जब हम मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लें, तो 1570 में अकबर के नागौर दरबार में राय सिंह और पृथ्वीराज राठौर ये भी शामिल हो गए। पृथ्वीराज राठौर को डिंगल का हेरोज भी कहा जाता है। राय सिंह को उपाधि जो है, जो कि इन्होंने स्वयं ही धारण की थी, महाराजा धीराज और महाराजा की। इससे पहले जो बीकानेर के शासक थे उन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण नहीं की थी। तो ये एक ऐसे शासक थे बीकानेर के जिन्होंने स्वयं ही यह उपाधि धारण की थी, ठीक है। और जो दूसरे बेटे थे कल्याणमल के, वो थे पृथ्वीराज राठौर। ये अकबर का दरबारी कवि था। इन्होंने बेली किशन रुक्मणी री ग्रंथ लिखा था, ठीक है। तो याद रखना है इनके बारे में कि ये एक कवि थे। चलिए अब हम पढ़ते हैं बीकानेर के राय सिंह के बारे में। इनका शासन का समय है 1574 से 1612 ईस्वी। तो देखिए छोटे-छोटे टॉपिक ही हैं आपके। बीकानेर के राय सिंह के बारे में हमें पढ़ना है और उसके बाद हमें पढ़ना है मेवाड़ के राज सिंह के बारे में। तो छोटे-छोटे ही टॉपिक हैं, तो इनको फटाफट से हम कर लेते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट होंगे वो सभी यहाँ पर इंक्लूड कर दिए गए हैं ताकि आपको कोई भी परेशानी ना आए। तो चलिए समझते हैं राय सिंह के बारे में। समकालीन मुगल शासक हैं अकबर और जहांगीर। तो अकबर और जहांगीर इन दोनों की ही मुगल सेवा में रहे थे। जन्म है 20 जुलाई 1541 ईस्वी। 1570 में देखिए अकबर का नागौर दरबार लगता है, तो जिसमें ये अपने पिता और भाई के साथ उपस्थित होते हैं और अकबर की अधीनता स्वीकार करते हैं। 1572 में देखिए अकबर ने जोधपुर का प्रशासक जो है राय सिंह को नियुक्त किया। मारवाड़ में देखिए राव मालदेव होते हैं, उनके चार बेटे थे। तो बड़े बेटे का नाम था राम और दो बेटे और थे, उदय सिंह थे, और इसके अलावा राव चंद्रसेन जो कि छोटे बेटे थे, तीसरे नंबर पर आते थे राव चंद्रसेन। तो जो राव मालदेव हैं वो क्या करते हैं, बड़े बेटे को उत्तराधिकारी ना बनाकर चंद्रसेन को बना देते हैं। तो वहीं जो बाकी जो भाई होते हैं वह चंद्रसेन को मारना चाहते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि उत्तराधिकारी जो है वह राम को बनना चाहिए, वह बड़ा था। तो यहाँ चंद्रसेन को बना दिया जाता है, तो वो क्या करते हैं, विरोध करते हैं। तो इसी वजह से चंद्रसेन और उदय सिंह जो भाई होते हैं इनके आपस में क्या हो जाता है, युद्ध होते हैं। तो 1564 में राम जो होता है बड़ा बेटा, वो अकबर की शरण में चला जाता है। तो अकबर क्या करता है, अपने जो एक अधिकारी हैं हुसैन कुली खां, उनको भेजता है सेना लेकर। तो यहाँ पर जोधपुर पर अधिकार हो जाता है अकबर का और राव चंद्रसेन जोधपुर छोड़कर जो है वह चले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ जोधपुर जो है वह वहां पर राय सिंह जो है उनको यहाँ का प्रशासक नियुक्त कर देते हैं। गुजरात के मिर्जा बंधुओं का विद्रोह होता है, जहाँ पर इब्राहिम मिर्जा और हुसैन मिर्जा, ये मिर्जा बंधु थे जो क्या कर देते हैं, विद्रोह कर देते हैं। तो इनका दमन करने के लिए इन्हें भेजा जाता है काठौली नामक स्थान पर। तो ये पूछा जा सकता है कि 1573 ईस्वी में गुजरात के मिर्जा बंधुओं का विद्रोह करने के लिए अकबर ने किसे भेजा था? तो यहाँ पर भेजा था उन्होंने बीकानेर के राय सिंह को। 1574 में चंद्रसेन के विरुद्ध अभियान पर गए थे। उसके बाद 1574 में इनके पिता कल्याणमल जो थे उनकी मृत्यु हो जाती है और राय सिंह बीकानेर के शासक बनते हैं और स्वयं ही महाराजा धीराज की उपाधि धारण करते हैं। 1576 में देखिए जालौर के ताज खां और सिरोही के सुरतार देवड़ा ये विद्रोह कर देते हैं, जिसके लिए युद्ध होता है 1583 में दत्ताड़ी का युद्ध। यहाँ पर राय सिंह और जगमाल, जगमाल कौन? महाराणा प्रताप का भाई, इन दोनों के बीच में युद्ध होता है दत्ताड़ी का युद्ध। तो इस युद्ध में देखिए राय सिंह जो है वो विजयी होते हैं और इसी उपलक्ष्य में अकबर जो है इनको बावन परगने जो है वो जागीर में भी देता है। तो दत्ताड़ी का युद्ध पूछा जा सकता है कि अकबर ने दत्ताड़ी के युद्ध के लिए किसे भेजा था? राय सिंह को भेजा था और जगमाल की इस युद्ध में मृत्यु हो जाती है। 1581 में क्या होता है कि अकबर के भाई मिर्जा मोहम्मद मिर्जा हाकिम ने काबुल में विद्रोह कर दिया था। तो देखिए कि जो बाबर था वो फरगना का था, ठीक है, तो वहां पर इसके भाई बंधु भी थे काबुल में। तो यहाँ पर ये जो मिर्जा मोहम्मद और मिर्जा हाकिम, ये इसके भाई ही रहे हैं, तो इन्होंने क्या किया, काबुल में विद्रोह कर दिया, तो जिसका राय सिंह ने मानसिंह के साथ मिलकर दमन किया था। तो यहाँ अकबर ने राय सिंह और मानसिंह दोनों को ही भेजा था 1581 ईस्वी में काबुल में विद्रोह को रोकने के लिए। 1589 से पंद्रह सौ चौरानवे में राय सिंह ने जूनागढ़ किले का निर्माण करवाया था प्रधानमंत्री करमचंद की देखरेख में। अब ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है। तो जूनागढ़ किले का निर्माण जो है किसने करवाया था? बीकानेर के राय सिंह ने करवाया था। और किसकी देखरेख में करवाया था? करमचंद की देखरेख में करवाया था। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है बहुत। किले के प्रवेश द्वार जो सूरज पोल है इस पर राय सिंह ने राय सिंह प्रशस्ति लिखवाई थी, यानी कि प्रशंसा। और इसके रचयिता कौन है? जैता या जैता, ठीक है, याद रखना है। यहाँ पर देखिए चार पांच क्वेश्चन बनते हैं। किले के बाहर जयमल और फत्ता की पाषाण यानी पत्थर की मूर्तियां भी लगवाई थी। अब क्वेश्चन क्या बनेगा एग्जाम में कि जूनागढ़ किले का निर्माण कब करवाया गया? पंद्रह से पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी तक। किसने करवाया? बीकानेर के राय सिंह ने। किसकी देखरेख में करवाया? करमचंद की देखरेख में करवाया था। किले के प्रवेश द्वार पर प्रशस्ति जो है उसके रचयिता कौन है? राय सिंह प्रशस्ति के रचयिता कौन है? जेता, ठीक है। और किले के बाहर किसकी पाषाण मूर्तियां लगवाई थी? तो जयमल और फत्ता की पाषाण मूर्तियां लगवाई थी, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइन है ये सभी। सोलह सौ छह ईस्वी में क्या होता है कि देखिए राय सिंह जो है वह जहांगीर जो है उनके साथ इनके संबंध बहुत अच्छे रहे थे। जहांगीर जो है मानसिंह के बजाय राय सिंह को बहुत अच्छा मानते थे और हर बात जो है उनसे शेयर करते थे। तो जहांगीर जो है अपने बेटे खुसरो के विद्रोह का दमन करने के लिए लाहौर जाते हैं। तो क्या करते हैं जहांगीर कि राय सिंह को आगरा सौंप कर जाते हैं। अब देखिए कितना विश्वास था उनको राय सिंह के ऊपर कि आगरा जो है वह जहांगीर जो है किसको सौंप कर जाते हैं? राय सिंह। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कि जब जहांगीर खुसरो का विद्रोह करने के लिए सोलह सौ छह ईस्वी में लाहौर गया था तो किसे सौंप कर गया था आगरा? तो बीकानेर के राय सिंह को सौंप कर गया था। अकबर ने राय सिंह को देखिए चार हजार मनसबदार प्रदान किया था और जहांगीर ने वहीं राय सिंह को पांच हजार मनसब पर रखा था, ठीक है। याद रखना है कि जहांगीर ने राय सिंह को पांच हजार और अकबर ने चार हजार। सोलह सौ बारह ईस्वी में राय सिंह की दक्षिण भारत में बुरहानपुर में मृत्यु हो गई थी। तो ये याद रखिएगा कि मृत्यु कहाँ हुई थी? बुरहानपुर में मृत्यु हुई थी। वहीं राजा मानसिंह की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ हुई थी? आपको याद आया होगा, इलिचपुर में मृत्यु हुई थी। राय सिंह ने दो ग्रंथ लिखे थे, एक तो राय सिंह महोत्सव और दूसरा ज्योतिष रत्नमाला, ठीक है। ज्योतिष रत्नमाला और राय सिंह महोत्सव जो है वह राय सिंह ने जो दो ग्रंथ लिखे थे उनके नाम है, इनको याद रखना है आपको। राय सिंह से तो राय सिंह महोत्सव हो जाएगा, ये याद रहेगा आपको। ज्योति रत्नमाला जो है वह याद रखनी है। इनका जो दरबारी था वह था जयसोम, जिसने ग्रंथ लिखा था कर्मचंद्र वंशोत कीर्तन, ठीक है, कर्मचंद्र वंशोत कीर्तन, तो ये लिखा था। और इसमें इन्होंने राय सिंह को राजेंद्र पुकारा था। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि पूछा जाएगा कि राय सिंह का जो दरबारी था जयसोम, उसने जो ग्रंथ लिखा था उसका क्या नाम है और किस में राजेंद्र पुकारा गया है राय सिंह को? तो जवाब होगा कर्मचंद्र वंशोत कीर्तन में पुकारा गया था। मुंशी देवी प्रसाद जो हैं वह राय सिंह को राजपुताने का करण कहते हैं, क्योंकि ये बहुत अधिक दान करते थे और पीछे नहीं हटते थे। इसी वजह से दानशीलता के कारण ही मुंशी देवी प्रसाद ने राय सिंह को क्या कहा? राजपुताने का करण।
अब देखिए इसे आप याद कैसे रखेंगे। देखिए राय सिंह में क्या है, रा, और उसी तरीके से राजपूताने में भी क्या है, रा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इन दोनों को याद रखिएगा कि यहाँ पर भी रा है और यहाँ पर भी रा है। तो राय सिंह को राजपूताने का कर्ण कहा मुंशी देवी प्रसाद ने, और लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा जाता है। तो यहाँ पर का है और कर्ण में भी का है, और यहाँ पर देखिए लूणकरण के नाम में भी का आ रहा है। तो ऐसे आप एग्जाम में आपको याद आ जाएगा। राय सिंह अकबर के दरबार से उस्ता कला को बीकानेर लेकर आए थे, ये भी एक लाइन याद रखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you.